राची के मोराबादी मदान में तीन दिनों के सशक्त सेना सम्रिद भारत प्रदर्शनी का समापन हो गया है जिसमें सेना के जवानों ने हैरत अंगेस कौशल का प्रदर्शन कर लोगों को रुमान चित कर दिया है प्रदर्शनी में हजारों छात्र एंससी के डिट और आम जिन्ता ने इस एक्जिबेशन को देखा वहीं समापन समारों में पुश्पवर्शा करने वाले मोटरसाइकल एरक्राफ्ट फ्लाइपास्ट की सहसिक गतिवेदियों और डेर डेविल्स आर्मी मोटरसाइकल टीम का स्टंट लोगों को रुमान चित करता रहा वहीं हेलिकॉप्टरों ने फ्लाइपास्ट कर लोगों को मंत्र मुक्त कर दिया है राश्ट्र राज्य मंत्री ने सैनिकों और उनके परिवारों द्वारा दिये गए बलिदान के लिए भारतिय सशस्त्र बलों के प्रति अभार व्यक्त किया है उन्होंने कहा कि यही नया भारत है जो शसस्त्र से सशस्त्र राश्ट्र अध्यक्ष से आख से आख मिलाकर बात कर सकता है मैं राची की जन्रता क्योर से मैं पूरे अधिकारियों को और ऐसे वीर जवान मैं उनको सालूट करना चाहता हूँ और जो करेंट था आम लोगों में जो यूवा थे बच्चे थे महिलाएं थी बुड़े लोग थे लगातार प्रक्तिकूल परिसिदी गब बारिश हो जाई कि पता नहीं बारिश होती थी फिर दूब लोग डटे रहें उसका मकसद ये था कि भारती सेना कितनी मजबूत है दुनिया में हम किसी से कम नहीं अब तो ये नया भारते से किसी ड़ता नहीं है और यहां भारती फौज की शक्ति हमारे जारखन के आने वाली पीली को दिखाना था अपना कैरियर बना है भारती फौज में भारती सेना में मा भारती की सेवा भारती फौज के मात्यम से की जा सकती है और मैं ऐसे वीर जवान जो अधिकारी गर्ण वीर जवान लगातार तीन दिनों तक सुबह से रात तक जिन्हों ना अद्वबत कला का प्रदर्शन और मेहनत की मैं यह कह सकता हूं कि मैं मेरे पास सब्द नहीं धन्यवाद और आपने आज से 15 दिन पहले भी देखा होगा वीर जवानों को लगाया गया ऐसे वीर जवान 15-16 वीर जवान आए बड़ी कुली निकाला जो पाइलेट्स थे और विमान को खोजा यही तो भारती सेना है युद्ध तो लगती है लेकिन जब प्राकतिक आपदा होती है तो देश देखता है हमारे वीर जवानों को सेना क को भेजो कहीं कहीं भी कोई घटना होती है सेना को भेजो इतना विश्वास यहीं तो भारती सेना है और इस भारती सेना पर हम नाच करते हैं किसी का इन तीन दिनों के अंदर इस पूरे अस्त्र स्त्र को देखके सीना चोड़ा हुआ है सबका सबका माथा उचा हुआ है कि यह भारती है सेना और राची की जनता की ओर से सेना के अधिकारियों सेरा के सभी जवानों को मेरा सैलूट